वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके मेल आइकन में आल को प्रेस कर दीजिए नमस्कार, ट्रेंस एंटेवल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है जैसा आप सब जानते हैं, इस समय सभी की नजरें अयुद्या पर लगी हुई है क्योंकि 22 जनवरी को वहाँ पर प्राण प्रतिष्ठा का कारिकरम है और भगवान श्री राम लला अपने नए मंदिर में अपने स्थान पर विराजेंगे जिसके लिए माननी प्रधान मंत्री जी भी अयुद्या पहुँच रहे हैं और रेलवे भी इसके लिए पूरी तयारी कर रहा है क्योंकि जब आम जनता के लिए मंदिर खुलेगा प्राण प्रतिष्ठा के बाद 22 जनवरी को वहाँ पर जनता से अपील की गई है कि वो ना पहुँचे सुरक्षा के मद्दे नजर जिसके बाद वहाँ पर लाखों श्रद्धालूं के आने की उमीद है जिसके लिए रेलवे ने भी कमर कसली है और इसी के चलते बारबंकी जनक्षन से अयोध्या जनक्षन होते हुए अयोध्या धाम के रास्ते जो वारणसी का हमारा रेलखंड है इसकी डबलिंग का काम जो चल रहा है दोरी करण का वो भी अंतिम चरण में है जगे जगे इस समय अलग-लग स्टेशन पर मेगा ब्लॉक ले करके प्री एनाई और नॉन इंटर लॉकिंग के कारे चल रहे हैं ताकि बारबंकी जंक्षन से अयुध्या धाम होते हुए वारणसी तक डबल ट्रेक को खोला जा सके जिसके बाद कई सारी स्पेशल ट्रेंस एक हजार के आसपास स्पेशल ट्रेंस सौ दिनों तक रेलवे चलाएगा अयुध्या के लिए देश के विभिन स्टेशन से अलग अलग कोनों से और साथी साथ मीडिया में भी कई बार आ रहा है कि प्रदेश की राजधानी लखनव से और हमारा जो गोरकपुर है और प्रियाग राज जंक्षन से अयुध्या के लिए मेमू ट्रेन का संचालन रेलवे करने पर विचार कर रही है तो इस संदर्ब में हम इतना ही कहना चाहेंगे कि अभी मेमू ट्रेन का जो संचालन है जैसा मीडिया में आया है लखनव चार बाग पर भी आप देख सकते हैं एक मेमू कर एक यहाँ पर प्लैटफॉर्म नंबर एक और दो के बीच जो हमारी लाइन है उस पर स्टेबिल है यहाँ पर खड़ा हुआ है तो यही रेक चलेगा अभी इस पर तो कुछ नहीं कह सकते पक्के तोर पर लेकिन लखनव चार बाग और साती साथ हमारे जो एनियार का गोमती नगर स्टेश नहीं आया है कितने फेरे लगाएंगी इन शहरों के बीच से अयुध्या तक ये भी अभी नहीं पता चला है और नहीं समय सारणी जारी हुई है तो जब तक नोटिफिकेशन नहीं आता है कि कितनी जोड़ी मेमू ट्रेंस चलाए जाएंगी उनका क्या समय रहेगा तब तक थोड़ी प्रतिक्षा करिए और मुझे लगता है 22 जन्वरी या उसके बाद मेमू ट्रेंस पर कोई नोटिफिकेशन आ सकता है